हलो गैज मैं खुशिरो आपका स्वाधत करती हूं दे नियूस टॉक चैनल में आज हैंक जो मामला आपको बताने जारे हैं इसके बारे में सुनकिया आप काफे ज़ता हराम होंगे कि सच में मां ऐसी हो सकती है कभी अपने जिवर के कलेजी को अपने से दूर कर सकती है सिर्फ और सिर्फ जरूरी चीजों के लिए एक्चुली में पिता के छोड़के जाने के बाद महिला ने अपने दो महीने के बच्चे को बेच दिया जली जानते है मामला कहा है कहा से आ रहा है इसके बारे में बताइंगे पर इसे पहली अगर आपनी हमारा चैनल सब्सक्राइब न उनके बीच पे बहस हुई और बहस होने के बाद पती चला गया और उसे पतनी ने सोचा कि भई मेरे तो अभी दो महीने का बच्चा है तो मैं क्या करूँ तो उसने अपने बच्चे को किसी दूसरे के हाथ में 45,000 रुपए में बेच दिया और कुछ दिन के बाद पती वापस पती वापस आने के बाद पती ने पूछा कि बच्चा कहां पर है तो वहां पर महीला ने बोला कि उसको सामान की चीजों के जरूरत थी तो तुम मुझे छोड़के चले गए थे तो मैं क्या करती इसलिए उसने बच्चे को बेच दिया और ये चीज़ सुनके उसके पती के पैरो तले जमीन खिसर गई और जल से गया वो पुलिस टेशन और अपने पत्नी के खिलाफ रिपोर्ट डर्ज कर आए जब पुलिस वाले हरकत में आये तो पत्नी से पूछा तो पत्नी ने पूरी डिटील बताई और छे लोगों को गिरिफतार करके पत्नी को भी गिरिफत वो पैसे से कि मैं अपना गुजाला कर पाओ इस दुरान ही ये सब चिदे जब सामने आई तो पती से पूछा तो पती का कहना ये है कि छूटी मोटी लडाई हुई थी और उस दिन बच्चे को बेच दिया है हाला कि अभी पुलिस इसके उपर क्या कारवाई की करेगी इसक किसको क्या कारवाई करने चाहिए उस महिला के ऊपर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीची इसके साथ मैं लेती हुजाजद बबाए ठेक के नमस्कार